Hello everyone, welcome to competitive exams TechPrep. मेरा नाम पुष्पांजलि और मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ types of system को, और ये हम बात करेंगे Software Engineering सब्जेक्ट के अंदर। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम types of system को डिस्कस करने वाले हैं और Software Engineering की सीरीज़ में हम हमारी ये दूसरी वीडियो है। सो फ्रेंड्स, अभी तक आप मेरे चैनल पर जुड़े नहीं हैं तो जुड़ जाइए, कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ आप देख पाएँ। फ्रेंड्स, आप मुझे Telegram पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, हम types of system को डिस्कस करते हैं। तो बात करेंगे हम सिस्टम की। तो अगर हम सिस्टम के टाइप की बात कर रहे हैं तो सिस्टम को हम दो तरह से डिफाइन कर सकते हैं। पहला तो हम बता सकते हैं कि वो सिस्टम किस टाइप का है, कि वो ओपन है या क्लोज है। दूसरा हम बता सकते हैं कि वो किस नेचर का है, यानी वो स्टैटिक है कि डायनेमिक है। तो हम सिस्टम को दो तरह से डिफाइन करते हैं। पहले तरीके से हम डिफाइन करें तो हम दो तरीके, दो आपके टाइप के होते हैं। पहला तो ओपन और दूसरा क्लोज सिस्टम। तो open and close system. Open system किसको कहते हैं? ऐसा सिस्टम जो आपका ओपन हो, मतलब कि ओपन सिस्टम क्या करता है, वो आपका बाहर से इंटरैक्ट करेगा, यानी आउटसाइड से इंटरैक्ट करेगा। जो भी आउटपुट उसको देना है वो बाहर देगा, जो इनपुट लेना है वो बाहर से ही वो इनपुट लेगा। तो ऐसा सिस्टम जो आपका एनवायरनमेंट से इंटरैक्ट होगा, ये कह सकते हैं आप कि वो क्या कर सकता है, एनवायरनमेंट से इंटरैक्ट करेगा। वो आउटसाइड से आपका इनपुट को रिसीव भी करेगा और जो आउटपुट होगा उसको भी आउटसाइड में ही डिलीवर करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करें तो क्लोज सिस्टम। क्लोज सिस्टम क्या होता है? जैसे ओपन सिस्टम था वो क्या कर रहा था आपका, वो क्या कर रहा है, एनवायरनमेंट से इंटरैक्ट कर रहा है, यानी आउटसाइड से इंटरैक्ट कर रहा है। लेकिन क्लोज्ड अगर सिस्टम है, सिस्टम आपका क्लोज्ड है, यानी वो क्या करेगा, वो बाहर आउटसाइड से वो इंटरैक्ट करना नहीं चाहेगा। वो क्लोज सिस्टम है, यानी वो अपने डेटा को शेयर नहीं करना चाहेगा। जबकि ओपन सिस्टम है वो आपका अपना डेटा आउटसाइड में शेयर कर रहा है। लेकिन क्लोज सिस्टम जो होता है वो आपका एनवायरनमेंट से इंटरैक्ट नहीं करेगा एंड इंफॉर्मेशन को भी शेयर नहीं करेगा। ठीक है, इंफॉर्मेशन या डेटा को एनवायरनमेंट के साथ शेयर नहीं करेगा। नेक्स्ट टाइप की बात करें तो यहाँ पे आपका नेचर वाइज दो टाइप के होते हैं, static system and dynamic system. Static system हम उन सिस्टम्स को कहते हैं जिनमें आपका स्टैटिक हो, यानी फिक्स हो। ठीक है, स्टैटिक मीन्स फिक्स, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। तो स्टैटिक जो आपका सिस्टम होता है उसमें जो आउटपुट आएगा वो सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इनपुट पर डिपेंड करेगा, यानी जो आप इनपुट देंगे उसी पे आउटपुट डिपेंड करेगा। ठीक है, और ये आपका कैसा होता है, फिजिकली रिलायबल सिस्टम होता है, यानी ये फिजिकली आपका क्या होता है, रिलायबल होता है। ठीक है, और कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी में बात करें तो स्टैटिक मतलब क्या है, फिक्स है, यानी ये आपका क्या होगा, ये सिर्फ आप जो इनपुट दिया आपने उसी के बेसिस पर वो आउटपुट को कैलकुलेट करके आपको रिजल्ट दे देगा। डायनामिक सिस्टम की बात करें तो डायनामिक मतलब क्या कि चेंज होना, यानी वो क्या करेगा, dynamic means capable of changing, ठीक है, यानी इसका जो आउटपुट होगा वो आपका वेरिएबल आउटपुट होगा और ये आउटपुट जो है वो दो चीज़ों पे डिपेंड करेगा, जो आपने इनपुट प्रेजेंटली दिया वो और जो उसकी पास्ट वैल्यू थी इनपुट की वो, उन दोनों को मिला के वो आपको आउटपुट को रिप्रेजेंट करेगा। तो जो डायनामिक सिस्टम होता है वो आपका फिजिकली रिलायबल नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये डायनामिक नेचर का होता है, यानी चेंजिंग नेचर का होता है, इसका आउटपुट बदलता रहेगा। तो प्रेजेंट इनपुट पे डिपेंड करेगा और पास्ट जो आपने इनपुट दिया था उस पर भी आपका डायनामिक सिस्टम डिपेंड करता है कि वो वैसा ही आउटपुट आपको देगा। तो आपने क्या समझा कि जो आपका सिस्टम होता है, types of system दो तरीके से आप डिफाइन करोगे। पहले तो आप open system and close system को डिफाइन करोगे। ओपन सिस्टम मतलब कि वो ओपनली आपका बाहर से इंटरेक्ट करेगा, बाहर से इनपुट लेगा और बाहर को इनपुट वो आउटसाइड डिलीवर भी करेगा। क्लोज सिस्टम वो बाहर से इंटरेक्ट नहीं करेगा, वो जो भी करेगा वो आपका डेटा जो है वो सिस्टम क्या करेगा, बाहर शेयर नहीं करेगा, ठीक है। देन स्टैटिक एंड डायनामिक में हमने क्या समझा कि स्टैटिक ऐसा है जो फिक्स है, यानी प्रेजेंट आपने जो भी इनपुट दिया उसी पे आउटपुट कैलकुलेट हो गया। लेकिन डायनामिक सिस्टम में क्या होता है, वो आपका जो, जो आपने इनपुट दिया प्लस वो क्या कैलकुलेट करेगा, पास्ट में आपका इनपुट क्या था उसके बेसिस पे वो आउटपुट को आपको देगा। सो फ्रेंड्स, ये हमारा types of system था और इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, बहुत ही यूज़फुल वीडियो होने वाली है और इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thank you for watching.